भाजपा रास्टी अत्रक्स जेपी नड़ा ने संगटना अत्मक जिला कांगडा नूरपूर देहरा के भाजपा कारेलों का ओंलाइन शिलानियस किया इस दोरान धर्मजाला में कांगडा संगट नात्मक जिला कारेले की शिलानियास अपसर पर सांसुत किशिन कपूर समाजिक न्याय एवम अधिकारता मंत्री सर्वीन चोधरी बिधायक बिशाल नहरिय सहित जिला पदाधिकारी वह युबा कारेकरता मोजुद रहे इस दोरान उपसित पार्टी पदाधिकारियों वह कारेकरताओं को राष्ट्री अधिक्ष जेपी नेड़ा स्तियम जेरम ठाकुर और प्रदीश अधिक्ष सुरेश कशिप का संबोधिन मिला सभी नेताओं ने भाजपा के बढ़ते परिवार के चलते पार्टी के आदोनिक क कारेकरताओं को समय की जरूरत पताया समाजिक न्याय एबम अधिकारिता मंतरी सर्वीन चोधरी ने कहा कि कारेले होना किसे भी संगटन के लिए होना अवर्शक है आज बिभिन छे संगटनात्मक जिलों में भाजपा राष्ट्री अधिक्ष ने कारेलें का ओनलाइन शिला काम चलेगा पहरे भाजपा ने जिलासर के छोटे से कारेले में ग्रूपिंग की है पार्टी आगे बढ़ रही है और पार्टी का परिवार आगे बढ़ रहा है पार्टी का बड़ा कारेले होना जरूरत थी जिसे पार्टी नेत्रत्व ने पूरा किया है मुझे लगता है कि जिस्ता से हमारे राष्टियर देक्ष्ट मानवाश्री जेपी नड़ा जी ने कहा कारियले होना एक विदिवत रूप से किसी भी संगठन, किसी भी पार्टी यहां तक कि अपना घर भी चलाना हो कोई भी इंसीट्यूट अगर होता है तो उसके अंदर जो गती विदियां को हम लोग आज कर डिजिटल रूप से आज कर गुगल कर जामाना है वाट्साइप के माधियम से हम पूरे देश में कार्यकरतों के साथ जुड़ते हैं और एक महत्वपूरां कड़ी है कि जिस तरीक शिला न्यास की गतिवेती जो है यह हमारे राष्टे डियक्ष जी ने आज दिली से किया है मानुवर मुखे मंति श्री जैरम ठाकुर जी विशेश रूप से उनका संबोधन हमको मिला है और हमारे जो है परदेश के अध्यक्ष जो है मानुवर सांसत मोहरे मानुवर कर्ष यह सब जगापे जहां पर हमारे छे जगापे कारियले बनेंगे तो निश्चित रुक से अच्छा काम चलेगा आने वाली पीडी के लिए प्रेड़ना हमारा वैसे तो कारियले धर्मशाला में जो है जिले का था डिपू बजार में काफी सदियों से चलता था उसी कमरे में हम लोगों ने उसी सधारन तरीके के साथ जो है उसमें अपनी ग्रूमिंग की है हम लोगों ने सदियों से 30 साल से उस डिपू बजा़के कारियले को में देख ली थी लेकिन अभी जो डिसीजन लिया है पार्टी आगे बढ़ रही है हमारा परिवार आगे बढ़ रहा है औ और कहां दो से लेके आज दूसरे बार परधानमंद्री के रूप में सांसद और भारती जन्ता पार्टी का परचसन हमारा जो जंडा बुलंद हुआ है तो मुझे लगता है यह बहुत महत्रपुरन कड़ी है कार्याले इसलिए जरूरत थी उस जरूरत को पार्टी ने पूरा किया है